कि चिंता सब लोगों के थी कि महामारी कॉरोना और इस कॉरोना से कैसे निप्टा जाए अभी तक की तैयारिया अभी तक के निदान वर्तमान प्रस्थिती और आने वाले समय में क्या कुछ सावधनिया बरतनी हैं इस सब के उपर प्राया सभी मुख्यमंत्रियों ने अपनी और से सुजाओ दिए अपनी वर्तमान स्थितिका बढडन किया भिनमिन प्रकार के विशे आये लगातार प्रदार्मंत्री जीने सुने और प्रदार्मंत्री जीने अपने समापन बोधन में कुछ संकेथ दिये और उन संकेतों के अधार के उपर एक बात जो कही जा सकती है कि जिस लॉकडाउन की अवधी अभी 14 अप्रेल तक की गई थी प्राया प्राया सबकी और से ज़ाव था कि इस लॉकडाउन को बढ़ाना चाहिए क्योंकि अभी जो बिमारी है इसका उस्वरूप चाहिए वो धिरे धिरे भी बढ़ रहा है अपने देश में भले उस गती से नहीं बढ़ रहा जिस गती से दुनिया के कुछ देशों में बढ़ गया लेकिन फिर भी चिंता तो यह है और इस चिंता में लगातार हर दिन किसी के 20-25-30-18 प्रति दिन पढ़ते हैं अभी हम करो न की दूसरी स्टेज में है कुम्यूटी के अंदर जो फैला होता है वो तीसरी स्टेज में जाकर होता है मैं आशा करता हूं कि हम इसको दूसरी स्टेज में ही रोक कर रखे और तीसरी स्टेज पर न जाने दे इतनी सब चर्चाओं के मध्य जो संकेत मिले हैं वो यही हैं कि यह कोरोना का यह जो लॉकडाउन का फिरियड है यह निश्चित रूप से 14 तरीक के बाद लगबग दो सप्ता के लिए तो अवश्य बढ़ने ही वाला है ऐसा मैं मानता हूँ विधिवत गोशना स्वेम प्रधान मंत्री जी करने वाले हैं लेकिन हम सब को इसके लिए तयार रहना चाहिए सारे देश के प्रधान मंत्रियों सारे देश के मुखे मंत्रियों सभी प्रदेशों के मुखे मंत्रियों ने इस परकार की अपने सोजहाव दिये अपनी इच्छा विक्त ही है तो उसमें से 15 दिन का यह Lockdown का period युदि बढ़ता है तो उसके लिए हमको तुरंट तयार रहना है और ये lockdown का पेड़ इस बार बढ़ेगा लेकर प्रधान मत्रीज ने उसमें कुछ और बातें भी जोड़ी है पिछले समोधन में उन्होंने जनता को समोधन करते हुए कहा था कि जान है तो जहान है आज उन्होंने इसमें नया आयाम दिया इसको कि हमको जान भी बचानी है और जहान को भी बचाना है तो जान बचेगी हमारे जितनी भी सावधनिया है हमारा जो lockdown period है इसमें social distancing का हमारा मंत्र है बाकी सब सावधनिया है हमारे इलाज, हमारा medical staff, हमारा health staff ये सब उस काम में लगा है कि किसी की जान न जाए लेकिन जहान बचाने का अर्थ है हमारी सामाने गतिविदियां वो भी प्राया रुक्सी गई है और विशेश तोर पर आर्थिक गतिविदियां अब इन आर्थिक गतिविदियों को लंबे समय तक रोकना ये शायद किसी भी प्रदेश के किसी भी देश के यानि उसके हित में भी नहीं है कठिन भी बहुत है असंबव सा प्राय है तो इस बार के लोकडाउन के समय उन्होंने और जो संकेत दिये है कि इसको phased manner में हम इसके वस्ता करेंगे कि हमारे लोगों के कासकर का मजदूर है किसान है हमारे छोटे उद्योग है ये किस परकार से चले इसके लिए पूरे क्षेत्र को तीन भागों में माट करके योजना बनाई जाने वाली है मुझे लगता है एक या दो दिन में केंदर की ओर से भी योजना आएगी हम परदेश के लोग भी अपनी योजना बनाएंगे और उसमें तीन क्षेत्र में एक हुआ क्षेत्र जहां कुरोना से प्रभावित लोग ये अधिक संख्या में है जो लोग पीडित हो गए जो इस वाइरस के फैलने से संख्या बढ़ गई उन क्षेत्रों को अभी रेड जोन एक प्रकार से हमने कहा है और रेड जोन में हॉट स्पॉट जितने भी इरियाज हैं वो उसमें चिन्हित किये गए हैं हर्याना प्रांत में हमने चार जिले गुरुगराम है फरिदाबाद है नू है और पलवल है ये चार जिले रेड जोन में अर्थात रेड एक प्रकार से होट स्पॉट है तो इन में थोड़ा हमको सक्ती वरतनी पड़ेगी कि इसके एरियाज में हम शायद उस प्रकार की एक नौ में गतिविदीस बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी न चला पाएं शेश पूरा जो प्रांत है अठारा जिले उनको आगे दो भागों में बाटा जाएगा जिसके अंदर एक वल्नरेवल होंगे जिसको हम और इंज कैटेगरी में रखेंगे अर्था जहां प्रकौप करोना का ये कम मातरा में है कोई कोई कहीं कहीं पॉजिटिव केस है या जहां अधिक संख्या में लोगों को अभी अब्जर्वेशन में रखा गया सर्वलेंस में रखा गया जहां विदेश के लोग ज़्यादा अपने परिवारों में आकर रह रहे हैं, कॉरंटाइन होकर के रह रहे हैं, उसको कुछ जिरों को हमें, और सेकंड कैटेगरी, ओरेंज कैटेगरी में रखना पड़ेगा, जिसको हम वलनरेवल जोन कह सकते हैं, और एक तिसरी कैटेगरी, जहां कॉरोना के प्रकौप का प्र्या-्प्रा ना के बरावर है, बहुत कम हैं, हुआ लोग जो है, ऑट्या कुछ ब्लॉक्स, इसको जिले के नीचे ब्लॉक लेफल पर या शेहर लेफल पर भी जाखर के उसका नियतने किया जाएगा, और एक या दो दिन में, यह सारी सारा वर्गी करनी हो जाएगा और उस प्रकार से काम करने के लिए कुछ ना कुछ सहुलत कुछ छूट ये देने की बात आई है लेकिन इसमें भी जो निया में हुनका पालन इसी रूप से करना पड़ेगा लॉकडाउन सब तरफ रहेगा तीनों प्रकार के जोन में रहेगा क कम संख्या वाली जो संस्थान हैं जो मध्यम वर्गिये जो संस्थान हैं अत्वा MSME हैं लगूत द्योग के संस्थान हैं जहां कम संख्या में लोग काम करते हैं उनको अपनी शोशल डिस्टेंसिंग की सारी प्लैनिंग खुद बनानी पड़ेगी शोशल डिस्टेंसिंग जो प्लैन है वो जिसकी पास होगी उनी को काम करने के लिए छूट मिलेगी अर्थात फैक्टरी के अंदर परिसर के अंदर उन सब लोगों को दूरी बना करके काम करना रात्री को वहीं रहना वहीं उनके भोजनादी के वगस्ता वो लोग अपने संस्थान से बाहर न निकले इस शर्थ की ओपर भी उन संस्थानों को चलाने का एक प्रावधान बनाया जाएगा और इसमें मैं छोटे उद्योग जितने हैं छोटे संस्थान व्यापारिक संस्थान सबसे निवेदन करता हूं कि वह आजी बैठ करके अपनी प्लैन बनाएं और हम शोशल डिस्टेंसि प्लैन कमेटी के माध्यम से ही अनुमती मिलेगी कि कौन से उद्योग को चलाया जा सकता है हमारा कच्चा माल जो है उसको विधिवत आने जाने के लिए अनुमती होगी हमारा जो फिनिश्ट गुड्स है पका माल है उसको भी आने जाने की सहमती अनुमती होगी लेकिन पूर्ब हमको व्यवस्था करनी पड़ेगी किसी भी एरिया में यदि हमको पास भी मिलता है बाहर जाना किसी अनुमती से हम अवसर भी मिलेगा तो उसमें कुछ सावधनिया विशेश तोर पर हर किसी को काम करते समय आत्वा बाहर निकलते समय अपने मुख को कवर करना होगा ताके इसकी जो वाइरस की जो फैलने की उससे हम बच सकें वो फैलने ना पाए तो अपने यानि मुख के कवर को फेस मास्क जिसको कहते हैं उसको लगा करके चलना पड़ेगा उसकी व्यवस्था प्रया प्रया सब जिलों में हो चुकी है हम जहां भी जाएं फेस मास्क से इसको भी अपना अंग बनाएं इसका जुरूर हम लोग ध्यान रखेंगे इसी प्रकार से ऐसे अवसरों पर प्रधान मंत्री जिने एक विशे और ध्यान में कराया है कि कहीं व्यवसाय के नाते से लोगों में लालज जबढ़ता है तो कुछ काला बाजारी शुरू हो ज करता है तो उसकी जानकरियां यह प्रशाशन को अवश्य आप लोग देंगे जहां उद्योग का विशे है इस उद्योग में इस उद्योग के साथ साथ कंस्रक्शन अर्था बिल्डर्स उनके लिए भी एक जानकरी ताकि वो अपने अपने जो कारीगर हैं अपने मजदूर हैं उनको उचित दूरी पर काम करते समय शोशल डिस्टेंसिंग का वो फार्मूला रख करके और धूलादी भी न उड़े इसलिए उन से बातों को ध्यान रखते हुए अपनी प्लैन बनाए और प्लैन बना करके शोशल डिस्टेंसिंग कमेटी इनको प्लैन कमेटी को हम ज करके रखेंगे तभी इस सारे काम को हम लोग करवा पाएंगे इसी प्रकार अभी जैसे हम बाजार में भी जाते हैं अत्वा जरूरी कामसे हम किसी ख्षेत्र में बाहर भी निकलते हैं अर्थात मार्केट में हम सब्जी लेने के लिए जाते हैं देखा यह जा रहा है कि वहाँ कहीं कहीं सुबह शाम भीड होती है हमने प्राधान किया है कि ऐसी जो आवशक जो चीजे हैं उसके वित्रन के जो स्थान है वहाँ उनका समय इसको बढ़ाया जा रहा है ताके प्रातेकाल जल्दी से लेकर के साइकाल देर तक भी अगर उनका समय हम खुला रखते हैं ताके लोगों को एक साथ भीड़ना लगे और उनको सोशल डिस्टेंसिंग का अपना प्राधान ये लागू करने में कठना ही ना है विशेश तोर पर बैंक्स में चो कि अब हर किसी को चाहे सायता के रूप में चाहे उनकी मासिक सेलरी के रूप में उनको पैसा बैंक में मिलना शुरू हुआ है और पेंशन भी वो भी मिलनी शुरू हुई है हमने ये ध्यान रखा है कि इसको दिरे दिरे दिन बांट करके एक स्टेगर्ड तरीके से हम पंदरा दिन के अंदर हमने प्रारंब से ले करके और 20 तारी तक तिया निशित की है किस दिन किसकी सेलरी पैंशन ये जाएगी किंदर की ओर से भी 500 रुपया हर एक हमारी बहन के खाते में जंधन योजिना का जो अकाउंट है उसके अंदर भीज़ दिया गया है किसानों के लिए भी जो किसान मानधन पैसा है उसका अभी 2000 रुपया प्रतिक खाते में इस महिने के किस्त वो भीजी गई है जिस दिन भी पैसा हमारे बैंक में आएगा कोशिश की गई है कि आपको SMS के दौरा उसकी जानकारी भी मिल जाए लेकिन जानकारी मिलती है उससे पहले बैंक में जाने की कोशिश न करें और उसके बाद भी हम एक प्रावधान कर रहे हैं हमने बैंक के लोगों कहा है कि आप एक प्रावधान करिए ताके घर बैठे जो बैंक में आना चाहता है व्यक्ति पैसा निकालने के लिए वो अपना SMS करे अत्वा कोई एप आप लागू कर दें उसको घर बैठे ही पहले टोकन मिल जाए अगर उसको समय और टोकन नंबर ये मिलता है तो निशित समय पर कोई व्यक्ति बैंक में आयेगा ताके हाँ आकर के हम को देर तक इंजार ना करने पड़े शोशल डिस्टेंस भी वमारी बनी रहे इसका भी एक प्रियोग करके आपको एक या दो देनों के अंदर ये बता दिया जायेगा मित्रो इस समय डॉक्टर्स समाने तया इस महामारी की लड़ाई के लड़ने के लिए या मेडिकल कॉलेज जहां कोविड के स्पेसिफिक कोविड के इलाज चल रहा है वहाँ ना जा करके और दूसरे हस्पालों में जाएं फिर भी कहीं कहीं ये कठनाई आ रही है तो उसके लिए प्रावधान में लागू किया है टेली मेडिसन का भी प्रावधान लागू किया गया है टेली मेडिसन में हम का इंटरनेट के माध्यम से अपनी सारी हिस्ट्री बता करके और दवाई का लिने का काम कर सकते हैं सब डॉक्टर्स को इस प्रावधान के लिए हेल्प लाइन नंबर भी दे दिये गये हैं उनके डॉक्टर्स के अलग से नंबर भी मिल गये हैं हम टेलीफोन करने पर भी डॉक्टर्स को हिदायत दी है कि वो डॉक्टर आपको टेलीफोन के ओपर भी आपका रोग पोच करके के बिमारी पोछ करके और दवाई प्रेस्क्राइब कर सकता है और वो दवाई हम ले करके अपना इलाज करा सकते हैं इसी प्रकार हमने विचार किया है कि मुबाईल डिस्पेंसरी इसकी भी संख्या बढ़ाई जाए अभी तक 200 मुबाईल डिस्पेंसरी के माध्यम से सांसान पर जा करके और यह दवाई दी जा रही है अभी हम इसका इसकी जो संख्या है वो बढ़ा करके बहुत जल्दी 500 मुबाईल डिस्पेंसरी यह करने जा रहे हैं ताके हमें दवाई लेने में जो डॉक्टर हमारे पास साथ आएंगे मुबाईल डिस्पेंसरी में हमें अपनी स्मार्ट फोन के अंदर लोड करना चाहिए जिस जिस के पास स्मार्ट फोन है अपने फोन में आरोग्य से तू इस एप को लोड करें इसका लावी होगा कि हम यदि किसी कटनाई को महसूश कर रहे हैं तो उसमें अपनी जानकारियां दे करके और आरोग्य से तू एप हमको बता देगा कि हमको आगे क्या सावधानी बरतनी है कर इलाज कराना है तो कहां कराना है एक बड़ा लावी होगा दूसरा लावी होगा यदि हमारे आसपास बहुत निकटता से कोई ऐसा व्यक्ति आ गया है और उसने भी आरोगे एप आरोगे हिसेतु एप लोड किया हुआ है और सामने वाला व्यक्ति यदि किसी कठनाई से या महामारी से छोटे मोटे भी उसके अंदर सिम्टम्स हैं लक्षन हैं तो हमको उसकी जानकारी मिल जाएगी कि एक व्यक्ति हमको मिलने के लिए आया है उसके अंदर ये लक्षन है या कहीं दुरुभाग ऐसे मानो हमारे अ ऐसा लक्षन प्रतीत होता नजर आएगा तो दूसरे व्यक्ति को जो हमारे साथ आया उसको भी जानकारी मिलेगी ऐसी सब जानकारियां हमें हमारा जो स्वास्त केंद्र है उन तक भी अपने आप पहुंचेंगी ताकि किसी प्रकार की कोई कठराई मालो हमें नहीं पता लगे या पता लगते ही हमारे स्वास्त केंद्र को भी पता लग गई तो हमें संपर करके और इस भीमारी में से हमको बचाया जा सकता है एक बहुत बड़ी सुईधा ये केंद्र में प्रधानमंत्री जीने स्वाम इसको लागू कराया है इसको बड़ी संख्या में आरोगे से सब विशों को लेकर के खेती यह हमारा बड़ा विशा है और इस समय किसान की फसल वो कटाई के लिए वो तयार है और बलके बहुत लोगों ने तो निकाल भी लिए अपनी फसल मंडी में बेचने के लिए वो तयार बैठे हैं हमने उसका एक टाइम टेबल गोशित कर दिया है जो 20 मई से 20 अपरल से गिहों की हमारी जो प्रकूरमेंट ये शुरू हो जाएगी और 15 अपरल से उसे पहले जहां जहां सरसों हैं सरसों की भी हो जायेगी बहुत सानों पर मजदूर नहीं मिल रहे हैं मजदूर जो हमारे इस इस इलाके में दूसरे परांतों से आया करते थ परिवार और किसान का हर परिवार परिवार और लंग करने के लिए आखर कोई काम इस परकार का नहीं होता जिस काम को करने के लिए हमको संकोच हो हमरा अपना काम है इसलिए हमें जमीन के साथ जुड करके कोई भी कितना भी श्रेष्प अपने आप को मांता हो बड़ा मांता हो नौकरी करता हो तो उसको कभी भी अपने काम को घर के काम को करने में संकोच नहीं करना चाहिए इस बार प्रस्थितिय ऐसी बनी है कि सब लोग मिल कर कि. हाँ स Ein-Yok के लिए जवा वहों जो मजदूर है उनका तो हम उंक्योंगा के जो मजदूर है. हमने वहाँ के बिडीपियो को यह कहा है. कि जहां जहां के मजदूर हैं उनको भी भूला करके किसानों को कहना चाहिए. कि उनको उनकी सैलरी दे करके, देने को उसकी ध्याड़ी दे करके उनसे भी काम कराना चाहिए जो मजदूर हमारे हाँ कैम्पों में रुके रिलीफ कैम्प्स में लगभग 15,000 अभी भी उन कैम्प्स में मजदूर हैं जो दूसरे प्रांतों के हैं अब उनसे भी उनकी इच्छा जानकरी ले रहे हैं कि अधी खेतों में काम करने के लिए तयार हो तो आसपास के गाउं में जाकर के वो काम कर सकते हैं मित्रो इस परकार आज प्रधानमत्री जिन जो हमारा मारगदशन किया उसमें से बहुत से जो संकेत दिये वो मैंने आपके सामने रखे हैं और उसमें से एक संकल्प लेने की बात उन्होंने कही है कि हम लोग इस काम को कर रहे हैं कि जिस काम को हम कर रहे हैं यह हमारा सब का काम है किसी एक व्यक्ति का, एक परिवार का, एक गाउं का, एक छहर का, एक जिले का ये काम नहीं है बलके ये हमारा सबका काम है और सबके काम के लिए हम एक जो ठोकर के काम करेंगे ये उन्होंने आवान किया है और यदि एक जो ठोकर के काम करते हैं तो कोई कारण नहीं है कि इस कोरोना के बिमारी को हम मकाबला ना कर सकें इसको हरा ना सकें और मैं तो सामाने वक्ति, चाहे वो मजदूर है, क्योंकि सबसे बड़ा संकट आज मजदूर पर है, किसान पर है, छोटे दुकानदार पर है, आम आदमी पर संकट है, अभी तक हो सकता है, वो अपने अपने परिवार की बात करता हो, लेकन हमको अपना तो चिंता करनी है, अपने परिवार की काम करना है किसान जैसे आज जूज रहा है जिस भी प्रस्ति में है उसकी फसल का एक एक दाना मैं सरकार की और से विश्वास दिलाता हूं कि हम निश्चित रूप से खरी देंगे किसी का दाना छोड़ेंगे नहीं समय उसमें अधिक लग सकता है क्योंकि मंडियां भी हमने इ दोज़ार के लगवग बनाए हैं मज़़ूरों की भी कमी हैं हमने बोरियां देने के लिए उनको कहा है जो किसान इसको होल्ड कर सकता है अपने पास अपने घर में रख सकता है तो एक महिना दो महिने के लिए अपने पास रखे और जैसे ही उसको सूचना मिलेगी संकेत मि वेलेगा उसके बाद वह मंडी मर लेकर आएगा इस बार कोई भी कस्थ है वो सब हमने मिल करके उठाना है देश और समाज के लिए उठाना है अपनी जो ये रभी की कटाई इसकी फसल की विक्री ये तो सब होगा ही साथ ही खरीफ की फसल ये भी हमने वुआई करनी है उसकी तैयारी भी हमको साथ-साथ करनी है इसके लिए अगली तैयारी आप सेम अपनी तो करेंगे ही सरकार की ओर से जो आफशिक होगा खाद होगा बीज होगा ये सब भी उपलब्द कराया बैंकों के अंदर जो आपने फसलेरियन ले रखा है उसके लिए भी समय हमने आगे बढ़ा दिया है कि जब आपके पास अगले दो मेहने में पैसे आते हैं तब ही आपने जमा कराने हैं उसके लिए भी आपका जो ब्याज पहले प्रदेश की और से चार पसंट दिया जाता है उसकी कोई नगोई साहिता कि अंदर करें ऐसा आपकी और से हमने उनको भी कहा है खरीफ की फसल की तयारी भी आप लोगों को करनी हैं हम सरकार की और से हर प्रकार का सयोग आपका करेंगे मैं पुरा आप से अपील करता हूँ कि जैसे प्रदेशों ने एक दूसरे की पर दुकान दा रहे हैं चाहे हमारे मज़दूर भाई हैं प्रस पर एक दूसरे का सा योग हमें गाउं में भी रह करके हमारा पूरा इकाई यूनिट पूरा गाउं पूरी बृरादरी यह सब एक होकर करेंगे इस लड़ाई को लड़ेंगे तो निश्चित हमारी विजए हो आगा आगा आगा